Hey guys welcome back to the channel super sonic कैसे हैं आप सभी? I hope आप बहुत ही ज़्यादा बढ़िया होंगे। super sonic चैनल में आप सभी का फिर से स्वागत है एक और न्यू वीडियो में। आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Royal Enfield की तरफ से लॉन्च हुई हंटर 350 के कुछ क्रैशेस के बारे में। अब एज you know कि Royal Enfield भाई पिछले काफ़ी कुछ टाइमों में बहुत अच्छा वर्क कर रहा है, अपनी एक से एक बाइक को जो है वो इंडियन मार्केट के अंदर लॉन्च कर रहा है और आप लोगों को बहुत सारे वेरिएंट्स देखने को मिलते हैं। सुपर मीटर मिलती है, मीटर मिलती है, हंटर मिलती है, हिमालयन आ गई है, गोरिल्ला आ गई है, ना जाने कितने सारे ऑप्शंस हैं। खैर वो सारी चीज़ें छोड़ते हैं, बात करते हैं टॉप टेन hunter accident जो कि इंडिया के अंदर हुए हैं। अभी जितने भी सारे के सारे आप एक्सीडेंट्स देखने वाले हो, सारे के सारे एक्सीडेंट्स में भाई काफ़ी बार सामने वाले की गलती रहती है, काफ़ी बार आप लोगों की खुद की गलती रहती है जो कि आप डेली लाइफ में करते हो और उसका अंजाम क्या निकल करके आता है वो तो आपको वीडियो में पता ही चल जाएगा। नंबर वन crash के बारे में बात करते हैं जो कि केरला में होता है। तीन फरवरी 2024 में ये पूरा accident होता है। होता क्या है, एक बंदा और एक वुमेन जो कि एक बाइक पे बैठ करके रास्ते में कहीं जा रहे होते हैं और जो बाइक राइडर रहता है वो एक ट्रक को जो है वो ओवरटेक करने की कोशिश करता है, वो भी एक सिंगल लेन रोड में। वहाँ पर होता क्या है, सडनली वो जो अपना कंट्रोल है वो खो देता है और काफ़ी बुरी तरीके से जो है वो घिसटता हुआ चला जाता है। पीछे से जो ट्रक आ रहा होता है वो लेडीज़ के पैर के ऊपर चढ़ जाता है, जिससे उसके पैर में काफ़ी बुरी तरीके से फ्रैक्चर आ जाता है। और भाई ऐसी चीज़ें जो हैं वो आप लोगों ने काफ़ी बार देखी होगी, लाइक पहाड़ों में ऐसे एक्सीडेंट्स बहुत ज़्यादा आम होते हैं। सिंगल लेन रोड रहती है और लोग ज़बरदस्ती ओवरटेक करने की कोशिश करते हैं। जब तक आपको सामने वाला पूरा रास्ता क्लियर ना दिखे भाई तब तक तो बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। इस accident में भी यही हुआ, जैसे ही ट्रक को ओवरटेक करता है सामने से एक गाड़ी आ जाती है, जिसकी वजह से भाई ये बंदा जो है अपना कंट्रोल लॉस कर देता है। वो कार वाला तो कैसे सेफली बच करके निकल जाता है, बट ये बंदा जो है पूरा का पूरा हादसे का शिकार हो जाता है। यहाँ पर अगर आप बाइक को देखोगे तो बाइक जो है वो काफ़ी बुरी तरीके से डैमेज हो गई है। अच्छा खासा डैमेज जो है इस गाड़ी के अंदर आप लोगों को देखने को मिल रहा होगा। नेक्स्ट नंबर टू, ये accident जो है आलिन ब्लॉग ने अपने चैनल के ऊपर डाला था। बेसिकली एक हंटर और एक डंपर का ये काफ़ी खतरनाक accident है। अब भाई जैसा मैंने आप लोगों को वीडियो के स्टार्टिंग में ही बोला कि हर बार गलती आपकी नहीं होती है, काफ़ी बार आप लोग स्पीड लिमिट में गाड़ी को चला रहे होते हो, बट कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनकी बेवकूफ़ी की वजह से सज़ा आपको भुगतनी पड़ती है, जैसा इस accident के अंदर हुआ। ये बंदा जो है नॉर्मली अपने दोस्तों के साथ राइड कर रहा होता है और काफ़ी ठीक ठाक स्पीड पे जा रहा होता है, बट एक कर्व पे क्या होता है, जैसे ही अपनी गाड़ी को लेकर के जाता है, एक ट्रक जो कि पूरी तरीके से लेफ्ट साइड चल रहा होता है और सडनली जो हो एकदम से बिना इंडिकेटर दिए यू टर्न लेने लगता है और ये बंदे को बिल्कुल भी टाइम नहीं मिलता भाई ब्रेक करने का और ये सीधा जाकर के ट्रक से कोलाइड हो जाता है। खैर इस बंदे की किस्मत यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अच्छी रहती है कि इसने हेलमेट और बाकी चीज़ें पहनी होती है, जिसकी वजह से इसको इंजरीज तो आती हैं बट उतनी ज़्यादा मेजर इंजरीज नहीं रहती, थोड़ी बहुत इंजरीज जो है वो डेफिनेटली यहाँ पर इसको आ जाती है। वहीं अगर मैं बाइक के बारे में बात करूँ तो बाइक जो है वो काफ़ी बुरी तरीके से डैमेज हो गई है। एक तो Royal Enfield भाई जो पूरा का पूरा लोहा आप लोगों के लिए प्रोवाइड करती है, ऊपर से डंपर भाई वो भी पूरा लोहे का बनाया है, तो इस accident में बाइक जो है वो काफ़ी बुरी तरीके से डैमेज हो गई है। फ्रंट में अगर आप देखोगे तो इसका पूरी हेडलाइट्स, हैंडल और सारी चीज़ें जो हैं वो काफ़ी बुरी तरीके से डैमेज हो गई हैं।
नेक्स्ट नंबर थ्री, एक बंदा जो कि अपने दोस्तों के साथ भाई पूरा का पूरा राइड एंजॉय कर रहा होता है। बेसिकली ये accident मुझे देखने में लग रहा है हिमाचल के आसपास का हुआ है। और यहाँ पर होता क्या है, ये बंदा अपनी हंटर को लेकर के एक तो सबसे पहली चीज़ की ओवर स्पीड कर रहा होता है। भाई लीन करना भी एक अच्छी चीज़ है भाई, आप जब से जैसे धीरे धीरे वक्त के साथ सीखते जाते हो तो बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलती है। बट कुछ बाइक्स ऐसा नहीं है कि भाई बिल्कुल भी ऐसी बनी हुई है कि एकदम आप उनको लीन करने के लिए बनाओ। जैसा कि मुझे लगता है Royal Enfield की जो ये बाइक है भाई एक नॉर्मल क्रूजर टाइप की आप बाइक कह सकते हो, ठीक है लीन होती है, बट अगर उसको लिमिट तक ही करोगे तो ही ज़्यादा बेटर रहेगा। बाकी तो भाई राइडर्स के भी डिपेंड करता है उनकी कितनी अच्छी स्किल है कितनी नहीं। ये बंदा जो है अपनी बाइक को इतना ज़्यादा लीन कर देता है कि इसको पता ही नहीं लगता कि जो पार्ट रहता है वो ज़मीन से एकदम छू जाता है और बाइक जो है वो काफ़ी बुरी तरीके से अनकंट्रोल होकर के सीधा जा करके एक डिवाइडर के अंदर हिट हो जाती है। इस बंदे की किस्मत अच्छी रहती है कि भाई इसको थोड़ी बहुत इंजरीज आती है बट इसकी जान जो है वो बच जाती है, because जिस हिसाब से पूरा का पूरा accident है ना वो काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है। बाइक को अगर आप देखोगे तो बाइक का पूरा का पूरा जो स्विंग आर्म है वो पूरी तरीके से बैंड हो चुका है। डिस्क ब्रेक्स आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा बुरी तरीके से देखने को मिल रहे होंगे। काफ़ी बुरी तरीके से रियर वाला जो अलॉय है वो काफ़ी बुरी तरीके से टूट गया इस accident के अंदर। नेक्स्ट नंबर फोर, ये accident होता है डिब्रूगढ़ में, जहां पर एक हंटर और एक ट्रैक्टर के बीच में पूरा accident हो जाता है। तीन लोग जो कि हंटर पे बैठ करके जा रहे होते हैं और काफ़ी ज़्यादा ओवर स्पीड कर रहे होते हैं और सीधा जाकर के कोलाइड कर जाते हैं एक ट्रैक्टर से। इस accident के अंदर हंटर का काफ़ी ज़्यादा बुरा हाल है और यहाँ पर अगर आप लोग accident में देखोगे तो दो लोगों की शायद डेथ हो जाती है और एक बंदा जो है वो काफ़ी बुरी तरीके से इस पूरे के पूरे accident के अंदर इंजर्ड हो जाता है। तो भाई अगर आप ऐसी चीज़ें हरकतें करते हो, ट्रिपलिंग करते हो, चलो आप लोग कॉलोनी के अंदर ट्रिपलिंग करोगे तो एक बार को चल जाएगा क्योंकि वहाँ पर इतनी ज़्यादा स्पीड नहीं रहती, बट अगर आप हाईवेज पे लेकर के बाइक को जा रहे हो, रोड पे लेकर के जा रहे हो, तो कहीं ना कहीं भाई थोड़ा बहुत तो आप लोगों को भी मालूम है कि तीन लोगों की वजह से ओवरलोड रहता है, बाइक को कंट्रोल करना उतना आसान नहीं रहता, तो इस वजह से भी accident जो है ये काफ़ी ज़्यादा खतरनाक accident में बदल जाता है। नेक्स्ट नंबर फाइव, दिल्ली का ये accident है जो कि तेरह अगस्त दो हज़ार चौबीस में होता है। इस बंदे ने पूरा का पूरा अपना डिस्क्रिप्शन बताया कि कैसे कैसे पूरा का पूरा सीन हुआ। बेसिकली संडे राइड पे भाई ये लोग निकलते हैं मंडी हाउस से खान मार्केट की तरफ, और ये बंदा जो रहता है ना नॉर्मली सारे गियर्स इसने पहन रखे होते हैं, और ये बंदा एक कार को ओवरटेक करता है लगभग नब्बे से सौ की स्पीड के आसपास में, और जैसे ही वो ओवरटेक करके भाई एकदम से बीच वाले रोड पे पहुंचता है तो वो देखता है कि एक टेम्पू जो कि बिल्कुल ही बीच रोड पे खड़ा होता है। इस बंदे को बिल्कुल भी रिएक्ट करने का टाइम ही नहीं मिलता भाई। आपको भी मालूम है जब accident होते हैं मुश्किल से मुश्किल एक से दो सेकंड के अंदर सब कुछ खत्म हो जाता है, और यहाँ पर भी इस बंदे के साथ यही होता है, ये सीधा जाकर के उस टेम्पू से कोलाइड कर जाता है। बाइक को देखोगे तो बाइक में आप लोगों को फ्रंट में अच्छा खासा डैमेज देखने को मिल रहा होगा, सस्पेंशन जो है, इसकी हेडलाइट्स हैं और बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो डैमेज हो गई। इस accident में अनफॉर्चुनेटली इस बंदे की लगभग ग्यारह हड्डियां जो है वो काफ़ी बुरी तरीके से टूट गई भाई। मतलब हंड्रेड की स्पीड पे सीधा जाकर के कोलाइड करा, इसको ब्रेक करने का भी टाइम नहीं मिला, तो भाई आप लोग समझ सकते हो। तो भाई अगर आप लोग भी ओवरटेक करते हो तो थोड़ा बहुत देख दाख करके किया करा करो। और नेक्स्ट चीज़ मैं उन लोगों के लिए भी कहूँगा, काफ़ी बार रोड पे चलते हुए गाड़ियाँ खराब हो जाती हैं, बट जब आपकी जहाँ पर आपकी गाड़ी खराब हो, एक तो सबसे पहले आप हैजार्ड जला दो और उसके बाद कुछ डिस्टेंस के ऊपर भाई आप ईंट या फिर कोई भी पत्थर या कुछ ऐसी चीज़ रख दो जो कि काफ़ी दूर से जो है वो ईजिली विजिबल हो जाए किसी भी राइडर को, किसी भी कार ड्राइवर को, जिससे कि वो अवॉइड कर सके उस accident को। नेक्स्ट नंबर सिक्स, चित्रादुर्गा में ये accident होता है इक्कीस दिसंबर दो में, जहां पर एक ऑटो और एक हंटर के बीच में ये पूरा काफी ज्यादा कोलिजन हो जाता है। एक हाई स्पीड हंटर जो कि सीधा जाकर के एक ऑटो से कोलाइड कर जाती है। इस accident के अंदर अनफॉर्चुनेटली जो वाइफ रहती है उसकी डेथ हो जाती है और जो ऑटो ड्राइवर रहता है उसकी भी डेथ हो जाती है। यहाँ पर होता क्या है भाई, एक हस्बैंड वाइफ जो कि अपनी बाइक से जा रहे होते हैं और एक ऑटो वाला एक सवारी को लेने के चक्कर में बिना पीछे देखे एकदम से ही जो है ऑटो को पूरी तरीके से मोड़ देता है और सीधा जाकर के हंटर उससे कोलाइड करती है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो जो ऑटो है भाई काफी बुरी तरीके से पलट चुका है और उसका पूरा का पूरा सारी चीजें जो है वो फट चुकी हैं। इस accident के अंदर सारी गलती जो है वो ऑटो ड्राइवर की रहती है, जिसकी वजह से पूरा का पूरा accident जो है वो होता है। नेक्स्ट नंबर सेवन, यूपी के अमरोहा में ये accident होता है उनतीस सितंबर 2022 में। हेड ऑन कोलिजन होता है एक महिंद्रा बोलेरो से। रॉन्ग साइड जाने की वजह से ये पूरा का पूरा accident होता है। बाइक राइडर का जो लेग रहता है भाई वो काफी बुरी तरीके से फ्रैक्चर हो जाता है। बाइक्स के आप लोग अलॉय देखोगे, सस्पेंशन, हैंडल, मतलब ऑलमोस्ट सारी चीजें जो है वो काफी बुरी तरीके से डैमेज हो गई है इस accident के अंदर। नेक्स्ट नंबर एट, ये बंदा जो है अपनी बाइक को लेकर के भाई रॉन्ग साइड लेकर के जा रहा होता है, वो भी हाई स्पीड में, और जाकर के एक गाड़ी से जो है वो कोलाइड कर जाता है। ये accident इतना ज़्यादा ज़बरदस्त रहता है कि हंटर को अगर आप लोग फ्रंट से देखोगे काफ़ी बुरी तरीके से डैमेज हो गई है। मतलब फ्रंट का तो इसको कुछ भी नज़र नहीं आ रहा है कि इसके अंदर कुछ बचा भी है, सब कुछ डैमेज जो है वो हो गया है, चाहे अलॉय हो गए, सस्पेंशन हो गए, हैंडल हो गया, ऑलमोस्ट सारी चीज़ें जो है वो काफ़ी बुरी तरीके से डैमेज हो गई है। नेक्स्ट नंबर नाइन, अट्ठाईस अप्रैल 2024 में ये पूरा का पूरा accident होता है। एक स्टूडेंट जो कि अपनी बाइक को लेकर के भाई काफ़ी ज़्यादा हाई स्पीड में जा रहा होता है और एकदम से जो है कंट्रोल लॉस कर देता है और, और सीधा जाकर के एक पोल से हिट हो जाता है। वो तो इस बंदे की किस्मत अच्छी रहती है, जो आसपास में लोग रहते हैं फटाफट से उसे बचा लेते हैं। और यहाँ पर अगर आप लोग देख रहे होगे तो इसकी सीट जो है वो भी काफ़ी बुरी तरीके से जल गई है, इसके अंदर आग लग जाती है। आसपास के लोग उसके ऊपर पानी फेंक करके भाई उस आग को बुझा देते हैं, वरना मुझे लगता है ये बाइक जो है पूरी की पूरी जल करके खाक हो जाती। खैर ये जो बंदा रहता है इसको थोड़ी बहुत इंजरीज आती हैं और नेक्स्ट टाइम शायद ये गलती ऐसी बिल्कुल भी नहीं करेगा। नेक्स्ट और लास्ट नंबर टेन, ये accident होता है भाई बाइक को थोड़ा सा स्पीड में चलाने में एकदम से अनकंट्रोल हो जाती है और अनकंट्रोल होने के बाद भाई यहाँ पर आप लोग देख सकते हो काफ़ी बुरी तरीके से जो है राइट साइड से डैमेज जो है इस बाइक के अंदर आ गया है। खैर राइडर जो रहता है वो बिल्कुल सेफ रहता है, उसे कुछ खास इंजरीज नहीं आती। बट भाई मैं आप लोगों को यही कहूँगा, अगर आप लोग एक बाइकर हो डेफिनेटली भाई हर कोई जो है काफ़ी महंगे महंगे जो गियर्स है वो नहीं खरीद सकता, बट आप एटलीस्ट कम से कम हेलमेट तो लगा करके चलो और एक छोटा मोटा अगर आप ग्लव्स ले सकते हो तो डेफिनेटली वो चीज़ें तो डेफिनेटली ले लो। बाकी मैं यही बोलूँगा सेफ राइड करो भाई, ज़रूरी नहीं है कि हर बार गलती आपकी हो, दूसरे की गलती की सज़ा भी आपको भुगतनी पड़ेगी, इवन डेथ तक भी हो सकती है ऐसे एक्सीडेंट्स में। तो यही था आज का वीडियो, I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।